हे दोस्तों आज किस वीडियो में में बात करने वाला हूँ जियो एटल वी और बीएसल के बारे में और उसके साथ ही कुछ फोन के बारे में जो फोन इस समय आने वाले हैं यानि अगले साल यानि बस दो हजार तेइस चुर लगी रहा है बस उसमें जो फोन आने वाले हैं तो तो आज की वीडियों शुरू करने से पहले कहूंगा अगर चैनल पर नहीं हो चैनल सुस्क्राइब कर लेना और बेल आइक को दुबाना मत बूलना तो मैं शुरू करता हूं तो मेरे पास पहली जो खबर है वो है बीएसल की तरफ से बीएसल पहले कहा रहा था कि हम 5G है जो क जल्दी हिली आएंगे 4G को स्किप कर देंगे पर ऐसा नहीं है पर अब टेलिको मिनिस्टर ने कहा है कि अब पहले हम 4G देंगे मार्च में आपको और उसकी 3-4 महीनों बाद आपको 5G की सर्विस देने लग जाएंगे यानि अगर से जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया तो यह थी बात अब बात करते हैं फोन की तो फोन में रेडमी के 60 प्रो और अग्र भात करों की तो डूर के स्क्रीन में उपको मिलती है और उसमें आपको 16 जी हम देखने को मिलती है और यह चैना में स्टार में 40,000 रूपे का आया हूए अगर इंडिया में आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है तो आपको एक अच्छा सस्तहा और बड़िया फोन देखने को मिलेगा तो अगली कबर है पोको की तरफ से पोकिक पोको का C50 फोन जल्दी है आपको देखने के लिए मिलेगा उसका लैंडिंग पे पेज फिल्ली पर आचका है तो यह आपको जनवरी में ही देखने के लिए मिल जाएगा और जिसम्हें आपको फ्लैक्षीट फोन मिलेगा और अच्छी स्क्रीन मिलेगी आपको और लगब आपको 10,000 रुपे तक पड़ जाएगा तो अगली ख़बर है Realme GT New 5 से जो कि इसका लैंडिंग पेज आउट हो चुका है जिसे में आपको 240 वोट चार्जिन देखने के मिलेगी यानि 7 मिनिट में ही पूरा जीरो से लेकर 100% तक चार्जिन जिल्दी हो जाए करागी तो मेरे पास अगली न्यूज है वोट फोन आइडिया के यूजरों के लिए जो वोट फोन आइडिया की अंदेखा करना पड़े क्योंकि इससे आपके फोन की सारे डिटेल जा सकती है और आपका डाटा उड़ सकता है तो अपने फोन को बचा कर रखें तो ऐसे कोई बहकावे में मताना ठीक है जब अगोई अपडेट आएगी तो मैं आपको बता दूंगा ठीक और रही बात आपको Poco X5 देखने के लिए मिलेगा बजार में यह सेम होगा जैसे Redmi Note 12 था वैसा ही सेम आपको दिखाई देगा उसका नाम बतल दिया है बाकी सब सेम है जिसमें आपको 33 वोट की चार्जिंग मिलती है और आपको 13 Megafixable का कैमरा मिलता है और अगली न्यूस है सेमसंग की त ट्वीटर दो घंटे के लिए डाउन हो चुका था तो उस पर कोई भी विक्ति कुछ भी नहीं कर बा रहा था तो ट्वीटर गडवडा रहा है आजकल क्योंकि अलउन मस्क भी उसे संभाल नहीं पा रहे है अपना 5G जम्मू और कश्मीर में लॉंच कर दिया है पर क्या हु हुआ कि जियो ने तो पहले ही 11 सीटीज में अनौंसमेंट कर रखी है कि यहां 5G आ चुका है तो टेक न्यूज में बस इतना ही तो आने वाली वीडियो के चैनल सस्क्राइब कर लेना और बेल अगन दुबाना मत बूनला ऐसी वीडियो चैनल में पर आती रहती हैं तो वीडियो तो